अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहली जो खबर दोस्तों बताने वाला हूँ, फीफा वर्ल्ड कप को लेकर बहुत ही बड़ी बड़ी खबरें आ रही हैं। तो साथियों, सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कतर में जो फीफा वर्ल्ड कप मैच होने वाला है, जो आठ नए स्टेडियम को बनाया गया है, उसको मैं फोटो आपको भी दिखा देता हूं, उसके बाद मैं खबरों के बारे में बात करूंगा। तो वीडियो की स्क्रीन पर दोस्तों आप देख सकते हैं, ये सभी जो आपको फोटो दिखाई दे रहा है ये फीफा वर्ल्ड कप के दौरान ये बनाए गए स्टेडियम है। लगभग आठ नए स्टेडियम को दोस्तों वहां पे बनाया गया, जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं सभी एका से एक खूबसूरत स्टेडियम को वहां पे बनाया गया। इन स्टेडियम में दोस्तों बहुत सारी खास चीज़ भी दी गई है। यदि इस पूरा डिटेल बताने लगूँ तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही वीडियो के स्क्रीन पे मैं आपको फोटो मैं दोस्तों फोटो आपको दिखाने वाला हूं। साथियों, कतर में फीफा वर्ल्ड कप जो होने वाला है, तो फीफा वर्ल्ड कप के दौरान साथियों वहां पे जो ओपनिंग सेरेमनी किया जाएगा 20 नवंबर 2022 को, तो कतर फीफा वर्ल्ड कप के दौरान जंगकुक जो बहुत ही बड़े दोस्तों सिंगर हैं और पाकिस्तान के जो फहल फहाद अल कुबैसी हैं वो वहां पे परफॉर्म करने वाले हैं 20 तारीख को। तो साथियों, जो भी भाई लोग आप लोगों का टिकट बना हुआ है फीफा वर्ल्ड कप मैच देखने के लिए, यदि दोनों को परफॉर्म करते आप देखना चाहते हो तो जाकर वहां पे आप देख सकते हो। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों वो शटल बस सर्विस को लेकर आ रही है। तो साथियों, शटल बस सर्विस जो है वो बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है कतर फीफा वर्ल्ड कप के दौरान, क्योंकि लोगों को वहां पे आने जाने में काफ़ी ज़्यादा इससे सहूलियत होगी। तो कतर के दोस्तों जो शटल बस सर्विस है उनके तरफ से कुछ अनाउंसमेंट किया गया है कि कतर बस शटल सर्विस यदि आप ट्रैवल करना चाहते हो तो चौबीस घंटा ये ये जो बस सर्विस जो आपको दिया जाएगा, हर जगह आपको ये बस मिलेगा। लगभग आठ सौ इक्यासी बस चलाए जाएंगे पूरे स्टेडियम के आसपास, लगभग आठ सौ इक्यासी बस इसमें चलाए जाएंगे और हर 10 मिनट में दोस्तों दिन में आपको एक बस मिल जाएगी और रात में हर 30 मिनट में एक बस आपको मिलने वाली है। तो ये अनाउंसमेंट साथियों शटल बस सर्विस तरफ कंपनी जो है उनके तरफ से किया गया। अगली जो अपडेट है साथियों वो भी दोस्त दोस्तों बहुत ही बड़ी खबर आ रही है। खबर दोस्तों ये है कि फीफा वर्ल्ड कप की मेज़बानी जो है इस बार कतर कर रहा है, आपको पता ही होगा। और दोस्तों नए नए उनके तरफ से वहां पे अनाउंसमेंट किया जा रहा है। साथियों बता दूं आपको कि कतर में कतर में जो फी, फीफा वर्ल्ड कप का जो मैच हो रहा है लगभग उसके लिए 220 बिलियन डॉलर का उन्होंने खर्च किया है। वहीं पे महिलाओं जो महिला मैच देखने के लिए आई, छोटों कपड़ों पे एंट्री पे बैन बैन लगा दिया गया है, बियर की बिक्री पे बैन लगाया गया है और जो जो मैच जो स्टार्ट होगा वो कुरान करीम की तिलावत से दोस्तों मैच का स्टार्टिंग जो है वो किया जाएगा। और लगभग ये बताया जा रहा है कि तीस लाख तीस वहाँ बीस लाख लोग आने की दोस्तों इस मैच में उम्मीद जताई जा रही है।
एक खबर दोस्तों और आ रही, बहुत ही बढ़िया खबर साथियों आ रही है कतर से। फीफा वर्ल्ड कप के दौरान फिलिस्तीन के जो रिफ्यूजी हैं उनको वहां पे, उनके दोस्तों वहां पे वहां पे एम्बेसडर बना दिया गया। जी हाँ साथियों, फिलीपींस के रिफ्यूजी को वर्ल्ड कप का दोस्तों एम्बेसडर वहां पे बनाया गया है और पूरी दुनिया में दोस्तों इसकी काफ़ी ज़्यादा चर्चा हो रही है। तो दोस्तों सिर्फ फिलिस्तीन को ही वहां पे एम्बेसडर इसे कतर के तरफ से बनाया गया। अगली जो खबर साथियों अल-, अलखौर पार्क के तरफ से आ रही है। तो साथियों अलखौर पार्क के बारे में आपने जरूर सुना होगा। तो उनके तरफ से अनाउंसमेंट कर दिया गया है मिनिस्ट्री के तरफ से कि 19 नवंबर 2022 को अलखौर पार्क को पूरी तरह से ओपन कर दिया जाएगा। तो जो भी भाई लोग आप लोग मैच वहां पे पार्क जाना शौकीन रखते थे तो जाके आप देख सकते हैं 19 नवंबर 2022 को इसे पूरी तरह से ओपन कर दिया जाएगा। अगली जो अपडेट दोस्तों आ रही साथियों, कतर फीफा वर्ल्ड कप के दौरान जितने भी आठ स्टेडियम बनाए गए हैं सभी जगह, सभी स्टेडियम में जिया जेनेटिक एयर कंडीशन का दोस्तों वहां पे इंतजामात किया गया है। यानी फीफा वर्ल्ड कप के दौरान दोस्तों आप लोगों को पता है कि वहां का डेजर्ट एरिया है, टेम्परेचर कितना ज़्यादा रहेगा, इसको कंट्रोल करने के लिए सभी जगह फुल्ली एयर कंडीशन किया गया, यानी स्टेडियम के अंदर फुला, फुल्ली एयर कंडीशन रहेगा। तो दोस्तों ये कुछ खबरें थी, कुछ अपडेट्स थी जो कि कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।